नमस्कार, आप देख रहे हैं Rashtra Khabar और मैं हूं आपके साथ सोनू पांडे। सर्दी के मौसम में चुनावी सरगर्मियां तेज हो गई हैं। Rashtra Khabar की टीम ने ग्राम पंचायत पहुंचकर सरपंच पद उम्मीदवारों से इस बार के चुनावी मुद्दों को लेकर बात की और जानना चाहा कि आखिर वो कौन से मुद्दे हैं जिन पर सरपंच उम्मीदवारों का मुख्य रूप से फोकस रहने वाला है।
नमस्कार, Rashtra Khabar में आप सबका स्वागत है। आज हमारी टीम ग्राम पंचायत गोमट पहुंची है। कहते हैं ना, सर्दी के मौसम में चुनावी सरगर्मियां हुई तेज, उम्मीदवार आए हैं सामने। आज हमारे साथ इसी कड़ी के साथ जुड़े हैं गांव की सरकार में मजुरदीन जी, पूर्व में सरपंच भी हैं और वर्तमान में इनकी धर्मपत्नी ने ताल ठोकी है। जानते हैं क्या विचार हैं इनके। सबसे पहले मजुरदीन जी, चैनल में स्वागत है आपका।
नमस्कार, आपका धन्यवाद।
सरपंच साहब, परिचय की तो आवश्यकता है नहीं, राजनीति परिचय पंचायती राज से आप जुड़ते आ रहे हैं, फिर भी हमारी जनता जानना चाहती है आपका राज, राजनीति परिचय।
मैं फर्स्ट टाइम 2000 में सरपंच बना था। 2010 तक मैं कंटिन्यू सरपंच रहा। फिर एक चुनाव में हार गया था और 15 से वापस जब चुनाव हुए पुनः जनता ने मेरे ऊपर आशीर्वाद रखा और मैं वापस सरपंच बना।
बिल्कुल। सरपंच साहब, बात करें इतना लंबा राजनीतिक कैरियर, कोई बड़ा चुनाव, क्या पार्टी से कोई सांठगांठ या पार्टी ने कोई टिकट की पेशकश की या नहीं की?
नहीं, मेरा कोई ऐसा ना तो मैंने उनसे बड़ी कभी मांग रखी थी और ना मेरी ऐसी कोई साठगांठ करके मैं कोई किसी पार्टी के साथ में रहता हूँ। वैसे जन्मजात कांग्रेसी हूँ, माइनॉरिटी कौम से हूँ, इसलिए हमें माना भी कांग्रेसी जाता है।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
अगर पार्टी मेरे को कोई दायित्व देती है तो मैं उस पार्टी के आदेश की पालना करूँगा, जहाँ से देती है चुनाव लड़ लूँगा।
नहीं सरपंच साहब, आपका ये जो क्षेत्र है वो रिजर्व है?
आ, जी, मेरे जो ब्लॉक की सीट है, मेरी ग्राम पंचायत एक ही ग्राम पंचायत का ब्लॉक है और वो ऐसी का रिजर्व सीट है, इसलिए यहाँ तो मेरे जगह है नहीं।
बिल्कुल। नहीं सरपंच साहब, इतना टम टाइम हो चुका है एक सरपंच पद ते हुए, अब प्रधानगी की दावेदारी का हक भी बनता है और आपको ऑफर भी आए होंगे, क्योंकि राजनीति में आपने बहुत समय दिया है।
जी, ऑफर है, तीन चार जगह से है। वहाँ के लोगों ने भी मुझे कुछ ने चला के पूछा भी था, कुछ कह भी रहे हैं, लेकिन मैंने उनको यही कहा, भाई पहली चीज़ तो टिकट होती है, पार्टी की तरफ से अपन को टिकट मिले या नहीं मिले वो बात है।
हम्म। बिल्कुल।
वैसे बगैर टिकट तो मैं चुनाव के पक्ष में भी नहीं हूँ, चुनाव लड़ना भी नहीं चाहता हूँ।
बिल्कुल।
अगर वहाँ से टिकट देते हैं, जिस ब्लॉक से देंगे, वैसे मैं किसी तरीके से अपने परिचय का मोहताज नहीं हूँ।
बिल्कुल।
जनता का मेरे ऊपर आशीर्वाद है और अधिकतर लोग यहाँ जो है वो मेरे से भली भांति परिचित है, उनका सहयोग और आशीर्वाद रहा तो टिकट मिलने के ऊपर मैं कहीं से भी चुनाव लड़ लूँगा, इसमें तो मुझे कोई
सैम्बल पे ही चुनाव लड़ा जाएगा, निर्दलीय नहीं।
जी निर्दलीय का तो नहीं विचार भी नहीं वैसे।
नहीं सरपंच साहब, बात करते हैं जैसे कि सांकड़ा पंचायत समिति विकास की बात करें तो कोसों दूर है। ऐसा क्या कारण रहा कि यहाँ ऐसा कोई जनप्रतिनिधि ऐसा नहीं मिला, विकास सांकड़ा के नाम पर ये देखने को नहीं मिल रहा?
जी सर, इसमें विकास तो हो रहा है और हुआ भी है, ये तो मैं नहीं कहता हूँ कि विकास नहीं हुआ, लेकिन कोसों दूर है।
कोसों दूर है सर।
यहाँ की जो आबादी सितराई हुई है, जिस तरीके से क्षेत्रफल में लोग बिखरे हुए बैठे हैं, तो वहाँ हर चीज़ पहुँचाना संभव नहीं है।
हम्म।
यहाँ अधिकतर समस्या पानी की जो लोगों में ज़्यादा है और ज़मीन का जल स्तर है वो बहुत गहरा है, तो यहाँ हेडपम्प खूब हुए थे, लेकिन हेडपम्पों के अंदर पानी उतना गहरा है जो आना संभव नहीं है, आते भी नहीं है, इस कारण से वो समस्या है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
लेकिन वो अभी कैनाल का पानी आ गया है, तो इसके लिए बहुत लंबी चौड़ी सरकारी योजना बनी हुई है और ग्राम पंचायतों के अंदर मेरे सरपंच साथी वो भी इस में अपने पैसे पंचायत के फंड के लगा के उस समस्या को सॉल्व करने का पूरा प्रयास कर रहे हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। नहीं
तो धीरे धीरे ये समस्या समाप्त हो जाएगी, जो सबसे बड़ी आज की समस्या है।
वो पानी की मुद्दा ही सबसे बड़ा समस्या। सरपंच साहब, सांकड़ा पंचायत समिति की बात करें, जैसे कि विकसित उसका मुख्यालय पोखरण है। अब जैसे कि पोखरण सांकड़ा का जो विकसित होना था पंचायत समिति को, वो विकसित नहीं हुई।
ये तो पुराने समय से राजस्थान के अंदर जो नागौर और सांकड़ा, ये उस समय पंचायत समितियां बनी थी, जिस समय इसका शुरुआती दौर चला था, तो उस समय वहाँ जो अधिकारी, वहाँ जो जनप्रतिनिधि राज कर रहे थे उसमें उन्होंने कुछ सोच समझ के ही पोखरण मुख्यालय रखा है।
बिल्कुल। बिल्कुल सही।
ये भविष्य की बात है कि अब परिस्थिति अलग है।
बिल्कुल। नहीं सरपंच साहब, जैसे शिक्षा की बात करें या बालिका शिक्षा, ये बहुत कम देखने को मिली है, इसका क्या कारण है बालिका शिक्षा बहुत कम है?
इस तरफ पहले लोग अलग विचारधारा से चलते थे कि औरतों का काम घर में रहना, घर के काम करना, तो बच्ची को सिर्फ साक्षर कर देते थे, कम पढ़ाते थे।
बिल्कुल।
लेकिन अब वो बात नहीं रही, अब महिलाएं भी जागृत हो गई है। महिलाओं को सरकार ने राजनीति में बराबर हक दिया है, फिफ्टी परसेंट आज वो भी चुनाव लड़ रही है और फिफ्टी परसेंट जेंट्स भी लड़ रहे हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। सही बात है।
तो अब वो बात नहीं रही, इसलिए लोगों का रुझान तो बढ़ा है और इसमें काफ़ी सुधार भी हुआ पहले के मुताबिक अब है जो ज़्यादा लोग इसमें रुचि रख रहे हैं, बच्चियाँ पढ़ रही है। अब आप जाके स्कूलों की हालत देख लो, मेरे समाज में पहले बच्चियाँ नहीं जाती थी, आज मेरी स्कूल जो सीनियर सेकेंडरी उसमें भी बराबर फिफ्टी परसेंट बच्चे हैं तो फिफ्टी परसेंट बच्चा वहाँ भी मौजूद है।
सरपंच साहब, नशे पे बात करूं, युवाओं को आज ये लत बहुत देखने को मिल रही है, नशा बहुत बढ़ रहा है, इसके रोकने के क्या प्रयास होंगे और आपकी क्या मुहिम रहेगी?
भाई इसको रोकने के लिए सबसे पहले तो उस खुद पर निर्भर करता है।
बिल्कुल।
मैं खुद किसी प्रकार का नशा नहीं करता हूँ, तो ये हालांकि मैं सभी लोगों के साथ में उठता बैठता हूँ तो मेरे के अंदर भी ये लत हो जानी चाहिए, लेकिन ये तो उस व्यक्ति पे निर्भर करता है। हम तो ये कहते हैं कि ये नशा शरीर के लिए, समाज के लिए और अपनी आर्थिक स्थिति के लिए जितना नुकसानदायक है वो किसी को कहने की समझाने की बात नहीं है, वो उस पर खुद को विचार करने की बात है।
बिल्कुल।
और मेरा तो युवाओं से है और जो लोग नशा कर रहे हैं उनसे यही आग्रह है कि बुजुर्ग है वो किसी युवा को नहीं सिखाएं।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है।
और बच्चों के अंदर ये भावना होनी चाहिए कि हम इस नशे से दूर रहें तो हमारा भविष्य सुरक्षित रहेगा। बस इससे ज़्यादा तो कोई रोक नहीं सकता।
बिल्कुल रोक नहीं सकता।
ये
नहीं सरपंच साहब, जैसे कि युवा वर्ग है, यहाँ का युवा वर्ग है, रोजगार के लिए उसको कहाँ जाना पड़ेगा, रोजगार के क्या संसाधन है, कुछ है या नहीं है?
रोजगार के संसाधन वैसे कोई यहाँ फैक्ट्रियाँ वगैरह तो है ही नहीं, इंडस्ट्री एरिया बिल्कुल है ही नहीं, तो लोग कहाँ जाएंगे।
इंडस्ट्री एरिया नहीं है।
यहाँ जो रूटीन की मजदूरी है, रूटीन के जो काम चल रहे हैं उनमें है। अब ये सोलर प्लांट वगैरह ये जो लग रहे हैं तो इनमें काफ़ी लोगों को ठीक रोज़गार मिल रहा है और पहले के मुताबिक लोगों की आर्थिक स्थिति सुधरी है।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
ये चीज़
सरपंच साहब, ये तो अपने बात की है पंचायत समिति स्तर पर, अब बात करते हैं ग्राम पंचायत पर। कहते हैं सरपंच का पाँच साल का कार्यकाल, ये जो वर्तमान में कार्यकाल वो कैसे गुजरा? शानदार, बेमिसाल, बेहाल।
मैं मेरे हिसाब से पूर्ण रूप से संतुष्ट हूँ कि मैंने जिस काम के अंदर रुचि रखी, जिस काम को मैं लेके चला, जो मेरा मिशन था, उसमें मैं कहीं पीछे नहीं हूँ।
बिल्कुल
बाकी इसका फैसला और इसका रिजल्ट है वो जनता के सामने है और वो रिजल्ट की जो प्रतिफल और फल देगी वो तो जनता ही दे सकती है कि मैंने अच्छा किया या नहीं किया।
बिल्कुल।
लेकिन मैं पूर्ण रूप से इस पर संतुष्ट हूँ कि मैंने जो भी किया है वो सब जनता के राय मशवरे से किया है और जनता ने जो मुझे बताया उस काम को मैंने करने का पूरा प्रयास किया और मैं उसमें सफल भी हुआ, मैंने किए भी है।
सरपंच साहब, सरपंच का पद एक गांव का मुखिया होता है, इस पद पे रहते एक सरपंच को किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है?
सामना तो साहब सरपंच एक जैसे एक परिवार के अंदर एक मुखिया होता है, उसी तरीके से पंचायत पूरी का वो मुखिया होता है और उसमें सभी तरीके के जैसे अपने बच्चे भी सब समान नहीं होते हैं, अलग अलग तरीके से रहते हैं, अलग अलग तरीके से उठते बैठते हैं, तो लोगों के अंदर भी वो भावनाएं होती हैं।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन हम ये प्रयास करते हैं कि सभी को साथ लेके चलें, सभी की बात को सुनें और उसमें जो वाजिब चीज़ होती है उसको पहले प्राथमिकता तौर पे हम निपटाने की कोशिश करते हैं।
बिल्कुल
कुछ समस्याएं ऐसी होती है जो हमारे स्तर की भी नहीं होती, लेकिन लोग हमारे स्तर तक लेके आते हैं और वो चाहते हैं कि ये करो, तो फिर उनको समझाते भी है कि ये हमारे स्तर की बात नहीं है, इसको वहाँ ले जाने से ये अपनी समस्या सॉल्व होगी, तो उसको उस हिसाब से करके समस्या का समाधान करने की कोशिश करते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
उसमें हम भी सहयोग करते हैं, हम जाते भी हैं साथ में उनके, उस काम को करने का पूरा प्रयास भी करते हैं।
सरपंच साहब देखो इस चुनाव में युवा वर्ग ज़्यादा देखने को मिल रहा है। आज सरपंच की दावेदारी उम्मीदवार कर रखी है। आपका करीबन पंद्रह बीस साल का एक्सपीरियंस भी है। एक सरपंच का दायित्व उसके बारे में इन युवाओं को जो सरपंच उम्मीदवार बन रहे हैं उनके बारे में थोड़ा सा बताएँगे। दायित्व एक सरपंच का दायित्व क्या होता है इस पद का दायित्व क्या होता है उसके बारे में।
सब फ़र्स्ट टाइम मैं बना था उस समय मैं भी एक युवा था और मेरी उम्र भी 28 से 30 साल के आसपास की थी।
बिल्कुल। बिल्कुल।
उस समय मैं भी यूँ जानता था, लेकिन जब मैं इस पद पे आया और इस पद पे रहते हुए मैंने जो कार्य किया और लोगों की जो भावनाएँ देखी, लोगों के काम की मांगें देखी, फिर उस काम को कैसे करें, किस तरीके से बराबर समन्वय बैठा के उस काम को पूरा करने की कोशिश करें, तो ये बहुत टफ चीज़ है। ये तो अपन कहते हैं कि फल जो दूसरी जगह से दिखते हैं पेड़ पे लगे हुए वो अलग होते हैं और खाते हैं तब उसका स्वाद जो असली होता है वो तभी पता लगता है।
अच्छा बिल्कुल।
बाकी पहले बताना अलग चीज़ है, लेकिन जब वो करते हैं ना काम तभी पता चलता है कि ये काम कितना टफ है या कैसे कर पाएँगे।
बिल्कुल सर। सरपंच साहब करप्शन पे बात करूँगी करप्शन बढ़ रहा है या कम हो रहा है इसके बारे में थोड़ा सा विचार साझा कीजिए।
इस बारे में तो आप ज़्यादा समझदार है, ये मेरे मुंह से कहलाना ठीक नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल।
फिर भी जो पहले सरकारी आदमी काम करते थे वो काम आज ऑनलाइन हो गए, कहीं ई मित्र पे कर रहे हैं, कहीं तो उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम तो है ही।
बिल्कुल सर।
ये चीज़ें तो कहना ठीक नहीं है। हाँ,
नहीं सरपंच साहब ये भी हमने सुनने में आ रहा है ई मित्र वाले एक राशन कार्ड के सात सौ आठ सौ आठ सौ रुपये भी वसूल रहे हैं जो कि सरकारी फीस पैंतीस से चालीस रुपये है। फिर भी ऐसे पर सरकार द्वारा कोई लगाम नहीं कस रही है इसका क्या कारण?
सरकार के नॉलेज में नहीं आ रही होगी ये चीज़।
नहीं बिल्कुल
जै, जैसे ये चीज़ उनके नॉलेज में आएगी तो वो इस चीज़ पे रोक लगाने की कोशिश करेगी, क्योंकि सरकार तो हमेशा ये चाहती है कि कम भ्रष्टाचार हो, लेकिन उसका मार्ग कोई दूसरा अगर निकाल देते हैं, ये तो उनको सोचना चाहिए कि हमारी निर्धारित फीस चालीस रुपये है तो हमें चालीस रुपये लेनी चाहिए, क्यों है लोगों से चार सौ पाँच सौ से ये लेते हैं, ये तो उन पर निर्भर है।
बिल्कुल। बिल्कुल। सौ पाँच सौ रुपये सही बात।
अब मैं कोई गलत काम करूं तो ये तो पहले मेरे को सोचना चाहिए कि मैं कर रहा हूँ वो गलत है सही, सामने वाले को तो पता नहीं रहता ना, ये चीज़ें है।
बिल्कुल। बिल्कुल। सरपंच साहब नौ वर्ष आ रहा है कल नौ वर्ष है। सबसे पहले हम आपको हार्दिक शुभकामनाएं देते हैं। आप अपनी ग्राम पंचायत के युवाओं को और जनता को चैनल के माध्यम से क्या अपील करना चाहेंगे?
मैं यही कहना चाहता हूँ कि आने वाला साल आप सभी के लिए सुखमय हो, भाईचारे वाला हो। यहाँ आज का जो माहौल है उस माहौल के हिसाब से हम किसी भी तरीके के बहकाव में नहीं आए, सुख शांति से अमन और चैन से रहे। सारे हिंदुस्तानी हम आपस में भाई भाई हैं और हम सब भाई बन करके चलेंगे तो हिंदुस्तान आगे बढ़ेगा, हमारा भाईचारा कायम रहेगा जो सदियों पुराना है। ये नहीं है कि कोई दस साल पाँच साल छः साल पुराना ही हमारा रिश्ता है। मैं और मेरे गांव के अंदर जो दूसरी बिरादरी के जो भी रहते हैं वो मैंने पूर्वजों से देखे, मेरे पूर्वज भी उनके घर आते जाते थे, हम भी आते जाते हैं, तो फिर ये भेदभाव किस चीज़ का है?
किस चीज़?
सही बात।
जब हम आपस में हमारे घर में एक रह सकते हैं फिर हम किसी दूसरे को कह दें कि ये अलग है तो ऐसा नहीं होना चाहिए। हम तो ये कह रहे हैं कि आप सभी भाई हो हम सब एक हैं। सबसे पहले हम मानव है तो मानवता की भावना को लेकर चलें और मानव जाति को जो करना चाहिए जो सभी धर्मों में है किसी धर्म में मैंने ये नहीं देखा कि ये धर्म है जो मानव के खिलाफ है।
बिल्कुल बिल्कुल।
हर धर्म यही कहता है कि वसुदेव कुटुंबकम पूरी वसुंधरा पे बैठे जो लोग हैं वो सब भाई भाई हैं हम आपस में एक हैं। ठीक है सीढ़ियाँ अलग है कोई उत्तर की साइड से चढ़ती है कोई पश्चिम की साइड से चढ़ती है कोई दक्षिण से कोई उत्तर से। इस तरीके से वो आखिर तो सब लोग मिट्टी में पैदा हुए हैं वापस उसी मिट्टी में मिल जाएँगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
यहाँ अपन भले जी ने किसी को किसी में बांटे तो मेरी तो सबसे यही अपील है कि चाहे वो युवा हो चाहे बुज़ुर्ग हो चाहे माताएँ हो चाहे बहनें हो हम सब इंसान हैं सबसे पहले और इंसानियत के नाते पे जिए यही मेरी उनको शुभकामनाएँ हैं ये मेरे उनको आशीर्वाद।
धन्यवाद सरपंच साहब, ये थे ग्राम पंचायत गोमट के सरपंच मजुरदीन जी। इन्होंने एक अच्छा संदेश दिया, जो 2020 नव वर्ष आ रहा है, एक भाईचारे का प्रतीक है, भाईचारे से रहें। रही बात चुनावों की, जो सरपंची के चुनाव आ रहे हैं, इनकी धर्मपत्नी जी ने यहाँ से ताल ठोकी है। अगर जनता का साथ रहा तो फिर भी विकास होगा ग्राम पंचायत में। और पंचायत समिति की बात करें तो अगर पार्टी इनको टिकट देती है तो वो इस पार्टी की उम्मीदों पे खरे उतरेंगे। इसी के साथ जुड़े रहे हमारे साथ RASHTRA KHABAR से। मैं शंकर बंसारी, मेरे सहयोगी मनोज यादव।